अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. क्या हाल चाल है जी आप सबका? उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जनाब जैसे कि आपने स्टार्ट में देखा कि ऑर्डर आया था मुझे दो पराठा ऑमलेट का और साथ में थी एक चाय। तो बस जी आ गई मैं किचन में, मैंने कहा चलो इसकी करती हूँ तैयारी। और ये उसी दिन का ना मैंने रिकॉर्ड किया हुआ है ऑर्डर जिस दिन का मैंने पिछला व्लॉग आपके साथ ना शेयर किया था, ओजरी भी मैंने दिखाई थी कि मैंने मंगवाई हुई है। तो बस उसी दिन जो है ना वो मैंने फिर ओजरी का सारा काम ख़त्म करके तो चूल्हे पे चढ़ा दी थी मतलब कि बनने के लिए सालन। और फिर बाद में मुझे ये जो है ना ऑर्डर रिसीव हुआ था। तो मैंने फिर आप लोगों के लिए जो है ना ये रिकॉर्ड किया। मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ जो है ना वो ऑर्डर भी शेयर करूँगी और साथ में थोड़ी बहुत जो है वो हम लोग बातचीत भी करेंगे। तो बस ऑर्डर दो पराठे और ऑमलेट का था तो मैंने ना मेरे माइंड से बिल्कुल निकला हुआ था ये ना चॉपर मेरे पास पड़ा हुआ था इतने टाइम से, लेकिन मैं बहुत कम इसको ना यूज़ करती हूँ, आदत नहीं है मुझे तो। फिर ऐसे ही मैंने कैबिन खोला तो मुझे ये सामने ना नज़र आ गया तो मैंने कहा चलो इसका ना यूज़ करती हूँ और जल्दी से जो है ना इसमें प्याज टमाटर जो है वो चॉप कर लेती हूँ। तो बस फिर मैंने निकाल के तो इसमें फिर देखे कितने अच्छे जो है ना वो फ़ाइन चॉप हो गए थे, बड़ा ही ज़बरदस्त सा इसमें जो ऑमलेट के लिए प्याज हम लोगों को चाहिए होता है ना, प्याज टमाटर और सब्ज़ मिर्चें बड़ी अच्छी इसमें जो है ना वो हो गई थी। तो बस इसको फिर मैंने ना अब मतलब कि मैं यूज़ कर रही हूँ डेली जो है ना, अब मैं इसी में जो है वो एक ही दफ़ा इकट्ठा जो है ना वो एक बड़े साइज़ का प्याज, टमाटर, सब्ज़ मिर्चें लेके ना तो इसमें चॉप करके रख लेती हूँ तो फिर बड़ी आसानी हो जाती है। ऑमलेट के चूँकि ऑर्डर आ रहे हैं मुझे और वैसे भी जो है ना वो काफ़ी सारी चीज़ों में ये इसी तरह जो है ना वो चॉप करके प्याज, टमाटर मैं डालती हूँ, जैसे कि शामी अंडा हो गया या जो बॉयल्ड एग सैंडविच है उसमें भी मैं थोड़ा सा प्याज, टमाटर इसी तरह जो है ना फ़ाइन चॉप करके डालती हूँ, बड़ा ही मज़े का टेस्ट उसका बनता है। तो ये है कि फिर बड़ी ना आसानी हो गई हुई है मुझे। तो बस मैंने ना फिर सबसे पहले जो है ये ऑमलेट के लिए ये प्याज, टमाटर वगैरह सारा कुछ चॉप किया और उसके बाद मैंने एक अंडा जो है ना उसको रेडी करके तो रख लिया और बिल्कुल मेरे ना माइंड से निकल गया हुआ था कि मुझे दो पराठा ऑमलेट के साथ मुझे एक चाय का भी ऑर्डर है ना तो मैं बड़े मज़े से सुकून से जो है ना ये सारे काम कर रही थी। चाय बिल्कुल मेरे माइंड से निकल गई थी। इवन के मैंने पराठे भी तकरीबन मतलब कि दोनों पराठे मेरे रेडी होने पे थे। तो फिर एकदम से ना मेरा माइंड मतलब कि क्लिक हुआ। मैंने कहा, नहीं यार, ऑमलेट के साथ ऑर्डर था एक और चीज़ का। तो मैंने देखा तो फिर मुझे याद आया। मैंने कहा, अल्लाह, देखो चाय भी थी साथ और मुझे बिल्कुल भी याद नहीं था। तो साथ वाले चूल्हे पे जो है वो मैंने ओजरी ही रखी हुई थी प्रेशर में तो मैंने फिर उसको नहीं था उतारा। मैंने कहा, चलो एक ही चूल्हे पे जो है ना पहले पराठे बनाती हूँ और फिर ऑमलेट। लेकिन फिर जैसे ही मेरे माइंड में आया कि मुझे चाय का भी <laughs> ऑर्डर है तो फिर फटाफट से मैंने प्रेशर उतार के तो साथ फिर जो है ना वो चाय भी बनने के लिए रखी और ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह टाइमली जो है वो मेरा ऑर्डर रेडी हो गया था। तो बस जी यहाँ पे पेड़े वगैरह अब मैं बनाऊँगी और फ़टाफ़ट से बनाएँगे ऑर्डर और आप लोग देखें ऑर्डर बनता हुआ है, होप्स हो कि आप लोग इंजॉय करेंगे। क्योंकि काफ़ी जो है ना वो मेरी बहनें कमेंट करती हैं कि जब आप ऑर्डर प्रिपेयर कर रही होती हैं तो हमें जो है ना वो मतलब कि ऑर्डर बनता देखने में काफ़ी मज़ा आता है। हालांकि मुझे पता नहीं क्यों मैं कहती हूँ कि शायद नहीं लोग बोर हो, हो जाते होंगे ना इस तरह के मतलब डेली एक ही चीज़ एक ही चीज़ जो है वो आप दिखाओ बार बार कि ऑर्डर आया ऑर्डर बना रही ऑर्डर आया <laughs> ऑर्डर बना रही। लेकिन यकीन करें पिछले दिनों में मैंने कम कर दिया था मैं इतना ज़्यादा जो है ना वो ऑर्डर्स नहीं थी दिखा रही ऑर्डर की preparation. तो मुझे पर्सनल में जो है ना वो इंस्टाग्राम पे भी जो है वो काफ़ी मेरे व्यूअर जो है वो कमेंट करके तो कह रही थी कि आप जो है वो ऑर्डर्स पे वीडियो बनाया करें। हमने जो है ना वो ऑर्डर बनते हुए जब हम देखते हैं तो हमें बड़ी मोटिवेशन मिलती है और मतलब कि मज़ा आता है जो है ना वो वीडियो को देखने में। तो फिर इसलिए जो है ना वो अब मैं पूरे दिन के ऑर्डर तो नहीं है एक दो ऑर्डर जो है वो मैं लाजमी इस तरह रिकॉर्ड कर लेती हूँ कि चलें आप लोगों के साथ जो है ना वो मैं शेयर करूँगी।
और सेकंड आप सबसे मुझे बात करनी थी कि मैं ना सोच रही हूँ कि मैं फ़्रोज़न आइटम जो है ना वो लगाना शुरू कर दूँ अभी से अपने रेस्टोरेंट पे। तो आप सबने मुझे बताना है कि मतलब कि फ़्रोज़न आइटम में जो है ना वो ramzan के नज़दीक लगाना चाहिए या मतलब कि अभी से हम लोग स्टार्ट कर लें। क्योंकि मेरे साथ साथ और भी काफ़ी सारी home chefs हैं जो कि मतलब कि न्यू ही हैं। लेकिन आप में से अगर किसी ने frozen food जो है ना वो अपने रेस्टोरेंट पे लगाया हुआ है तो मुझे ज़रूर बताइएगा और क्या आपका वो सेल होता है या नहीं होता ये भी मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। क्योंकि मैं काफ़ी देर से ना सोच रही थी कि मैं स्टार्ट करूँ। मैंने जो है ना मतलब कि फ्राइड आइटम में जैसे कि रोल, समोसा या इस तरह की चीज़ें जो है ना मैंने ऑन की थी और मेरी वो सेल होना स्टार्ट हो गई थी, लेकिन फ़्रोज़न में नहीं थी। वो मैं मतलब कि फुल रेडी करके जो है ना वो सेल कर रही थी। तो वो रोल के भी मुझे ऑर्डर आते थे और जो छोटी वो समोसियाँ होती हैं ना वो मैंने वो भी जैसे सिक्स पीस मैंने पकौड़ा लगाया हुआ वैसे ही मैंने वो सिक्स पीस जो है ना वो समोसी लगाई हुई थी छोटे साइज़ के मिनी समोसा। तो वो मेरे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे सेल हो रहे थे। तो मैं सोच रही हूँ चूँकि अब आगे जो है वो ramzan की भी आमद आमद है, न्यू ईयर भी जो है वो नज़दीक ही है और उसके बाद मेरा ख़्याल है मार्च में जो है वो ramzan इंशाअल्लाह होगा।
तो ramzan में तो ये चीज़ें हम लोग ज़ाहिर लगाएंगे ही और ramzan से पहले ही लगानी चाहिए, क्योंकि लोग जो है वो फिर तैयारी जो है वो ramzan शुरू होने से दो तीन हफ़्ते पहले स्टार्ट कर देते हैं। जिन लोगों ने घर खुद बनाना हो वो भी, और जिन लोगों ने मतलब कि बनी बनाई फ्रीज़ करने वाली जो चीज़ें हैं वो लेनी हो वो भी। तो मैं सोच रही हूँ मैं आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो अभी से इस पे काम करना शुरू कर दूँ और थोड़ा बहुत जो है ना वो मैं अपना फ़्रोज़न आइटम इस पे लगाऊँ, ऑन करूँ। तो आप में से जिसको भी frozen item, frozen food का थोड़ा एक्सपीरियंस हो वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आके मेरे साथ शेयर करे। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस पे भी एक डिटेल वीडियो मैं बनाऊँगी। एक दफ़ा मैं ख़ुद जो है ना वो इस पे मतलब कि एक दफ़ा काम स्टार्ट करके देख लूँ, थोड़ा बहुत frozen food लगा के देखूँ। और frozen food में पहले तो मैं सबसे जो है ना वो शामी कबाब ही लगा के देखूँगी, सिक्स पीस में भी और बारह पीस में भी, और उसकी प्राइसिंग वगैरह किस तरह मैं सेट करूँगी, क्या सूरत हाल आगे होगी, उसके ऑर्डर आएंगे या नहीं आएंगे, वो सारा कुछ इंशाल्लाह आगे शेयर होगा। और बड़े मज़े मज़े की जो है ना वो आगे आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाऊंगी इंशाल्लाह। तो आप सब में से जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो आप भी इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस की जो है वो तफसील आपको मिल सके। और वीडियो तो खैर वो आप लाइक कर ही देते हैं, मुझे पता है। और ज़रूर आप सब भी अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिएगा, मैं भी इस पे काम करूँगी और आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। और आप लोगों को अगर आ, मेरा ये सारा जो है ना वो <laughs> तजर्बे मेरे हेल्पफुल लगे तो आप लोग भी जो है वो अपने अपने रेस्टोरेंट्स पे ये चीज़ें अप्लाई कीजिएगा। इंशाल्लाह हम सब के जो है वो रेस्टोरेंट्स जो है वो मज़ीद आगे जाएंगे और ऑर्डर्स भी इंक्रीज़ होंगे। कल की वीडियो में भी ना आ, मेरी दो चार बहनें थी जिन्होंने बताया कि हमारे भी जो है ना वो ऑर्डर्स इसी तरह हैं, कभी आ रहे हैं और कभी नहीं, और कभी कम और कभी ज़्यादा इसी तरह। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह पाक से अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए तो बेहतर हो जाएगा। बस मैं समझती हूँ इसमें भी हमारी कोई बेहतरी ही है जो मतलब कि ऑर्डर्स कम हो रहे हैं या ऑर्डर नहीं आ रहे। बेशक कि अल्लाह पाक के किए हर काम में बेहतरी होती है। तो खैर मैंने जो है ना वो इस पर स्टार्ट लिया है, शामी कबाब से स्टार्ट करूँगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको इंशाल्लाह बढ़ाऊँगी और जितना मतलब कि मुझसे हैंडल हो सका मैं उतना ही काम करूँगी। अपने जो है ना वो ज़्यादा अपने ऊपर बर्डन नहीं डालूँगी कि ये ना हो के बाद में जो है ना वो मुझे मुश्किल हो जाए। लेकिन ये है कि इंशाल्लाह इस पे अभी से जो है ना वो आप कह लें कि ramzan ki tayariyan जो है वो मैं अभी से स्टार्ट करूँगी, ताकि फिर एंड टाइम पे या आ, मतलब कि ramzan के नज़दीक जो है ना वो भाग दौड़ ना मेरी हो, अभी से थोड़ा बहुत जो है ना वो मैं हल्का फुल्का इस पे जो है वो काम स्टार्ट कर दूँगी। तो ये थी जी थोड़ी बहुत मेरी प्लानिंग <laughs> जो आप लोगों के साथ मैंने शेयर की। तो देखिए फिर आगे इंशाल्लाह जो कुछ करूँगी या जो कुछ भी बनाऊँगी, जैसे भी बनाऊँगी, इंशाल्लाह आपके साथ सारा कुछ शेयर करूँगी। और कोशिश करूँगी कि जो रोल समोसे वगैरह भी मैं बनाऊँ, उन सब की भी रेसिपीज़ आपको दूँ, आप लोग बताइएगा। अगर आप लोगों को लेनी हुई या आप लोगों की डिमांड हुई तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर जो है ना वो आपको रेसिपी दूँगी। वैसे तो फिर सारी माशाल्लाह से मेरी बहनें होम शेफ़्स ही हैं, सभी को आता है सब कुछ बनाना। लेकिन ये है कि सबका मेथड अपना अपना होता है ना तो फिर एक दूसरे की वीडियोज़ या एक दूसरे की रेसिपीज़ देख के तो काफ़ी हमें आइडिया मिल जाता है कि चलो हम डिफरेंट वेरिएशंस करके तो मज़ीद अच्छी सी अच्छी चीज़ जो है ना वो हम लोग बना सकें। तो जैसे कि मेरी एक बहन ने जो है ना वो मुझे कमेंट में आके तो ये जो मैंने बॉयल्ड एग सैंडविच रखा हुआ है ना, मुझे उसका नाम सजेस्ट किया था कि आप इसको बॉयल्ड एग सैंडविच की जगह ना I think mayo egg sandwich इस तरह का ना <laughs> उन्होंने कोई नाम मुझे सजेस्ट किया था। तो मुझे बड़ा पसंद आया था, मुझे बस अभी ना टाइम नहीं मिल रहा, नहीं तो मैं कह रही थी कि हाँ मैं इसको चेंज करूँगी, ये ज़्यादा अच्छा मुझे नाम लग रहा है। तो इसी तरह जब हम एक दूसरे की वीडियोस देखते हैं तो हमें काफ़ी सारे आइडिया मिल जाते हैं, काफ़ी पता लग जाता है कि हाँ भाई हम ये चीज़ भी लगा लें, ये भी लगा लें, इस तरह कर ले तो हमारे ऑर्डर ज़्यादा इंक्रीज़ होंगे। तो ये जो मैं सैंडविचेज़ अब लगा रही हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बहुत अच्छे सेल हो रहे हैं, मेरे कस्टमर्स को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं, स्पेशली मेरा जो बॉयल्ड एग सैंडविच है वो बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। और डेली ही तकरीबन जो है ना इसके मुझे ऑर्डर आ रहे होते हैं। तो ये मैंने रुबीना आंटी की वीडियोस पे देखा था, वो जब सैंडविच बना रही होती थी ना तो मुझे इतना मज़ा आता था कि मतलब दिल करता था कि <laughs> मैं भी बना के खाऊँ ना। तो फिर मैंने देखा तो मैंने कहा चलो मैं भी ना लगाती हूँ अपने रेस्टोरेंट पे, मे बी के चल जाए मेरे भी। तो वही बात हुई कि मैंने बस उनकी वीडियो देख के तो मैंने फिर अपने रेस्टोरेंट पे भी ये चीज़ें ऑन की तो अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी सेल इंक्रीज़ हो गई। ऑर्डर्स तो इतने ज़्यादा नहीं आते, लेकिन जो आते हैं उसमें फिर सैंडविचेज़ के भी ऑर्डर होते हैं। तो इस तरह जो है ना वो हम सब एक दूसरे की जब वीडियो देखते हैं तो काफ़ी जो है ना वो हेल्प हो।
ये थी जी आज की जो है ना ये छोटी सी वीडियो। तो I hope कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, देखने में मज़ा आया होगा और काफ़ी कुछ जो है वो आइडियाज़ भी आपको मिल गए होंगे। तो मिलूँगी इंशाल्लाह कल एक और नई वीडियो में। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और वीडियो को जिस जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर दे और जो जो चैनल पे चैनल पे न्यू है <laughs> वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलूँगी इंशाल्लाह कल। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।